नमस्कार, आप देख रहे हैं Punjab Kesari, मैं हूं आपके साथ प्राची। Wagah of Gujarat के नाम से जाने जाने वाले Nada Bet border पर सैलानी पहुंचे। गणतंत्र दिवस के मौके पर सैलानी बीटिंग रिट्रीट का लुत्फ उठाने यहां पहुंचे। अगर हम बात करें Nada Bet के बारे में तो Nada Bet की खास बात यह है कि यहाँ जमीनी बॉर्डर के साथ साथ फेंसिंग भी की गई है। Nada Bet की यात्रा करें तो ये एक विशाल झील में फैला हुआ जमीन का छोटा सा टुकड़ा है, जहां सीमा का दर्शन आयोजित किया जाता है। यहां सैलानी भारत की सीमा पर एक सेना चौकी की कार्यप्रणाली को देखने के लिए आते हैं। ये प्रदेश का ऐसा पहला बॉर्डर पॉइंट है जहां एक प्रमुख पर्यटक आकर्षण के रूप में इस जगह को विकसित किया गया है। हालांकि ये देश में पहला ऐसा बॉर्डर पॉइंट है जहां रिट्रीट सेरेमनी के साथ साथ पर्यटक दीर्घा और फोटो गैलरी भी देख सकते हैं। यहां हथियारों, टैंकों का भी प्रदर्शन किया जाता है। यहाँ आए सैलानियों से सुनते हैं कि उन्होंने यहाँ आकर कैसा महसूस किया।
ये अभी जो मोदी साहब ने ये बनाया है टूरिस्ट प्लेस तरीके, तो बहुत लोग आ रहे हैं अहमदाबाद से, बॉम्बे से, सूरत से, पूरा इंडिया से सब यहाँ देखने आ रहे हैं। जैसे वो wagah border है, ऐसे ये Nada Bet border हो गई है, ऐसे कहूँ।
Beating the retreat ceremony भी होती है wagah border में।
हाँ, wagah border ये वो शाम को वो जो wagah border पे जो सेरेमनी होती है वो भी यहाँ होती है।
मेरा एक, एक ही वो था कि हमें आज Nada Bet आना था और किसी भी तरीके से यहाँ पे आके कुछ बीएसएफ के जवानों के साथ थोड़ा इंटरैक्ट करना था, थोड़ी बातें करनी थी, उनको जुस्सा बढ़ाना था, उनको एक थैंक यू कहना था, उनको बस उनको ये एहसास दिलाना था कि, कि वो उनको छुट्टी नहीं मिलती है, वो कभी बॉर्डर छोड़ के आ नहीं सकते। तो आई थिंक हमारा भी फर्ज बनता है कि हम आए, उनसे मिले, उनसे इंटरैक्ट करें और उनको इधर देखे कि देश की जनता उनसे मिलने के लिए इधर आना चाहती है, वो खुश है, तो उसका, उनका भी उत्साह बढ़ता है।
ये जीरो पॉइंट है जहाँ पे, अ, हम Nada Bet Seemadarshan वाला जो एरिया है, कैंटोनमेंट एरिया, वो काफ़ी अच्छा जो है गुजरात गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट डेवलप कर रही है टूरिस्ट के लिए भी, और स्पेशली, अ, इसमें जो है, अ, फॉरेन भी काफ़ी अट्रैक्शन आता है यहाँ पे। एंड, अ, इसको हम बहुत ही अच्छी तरीके से डेवलप कर रहे हैं। पीछे अगर आप देखेंगे जिस पॉइंट से हम आ रहे थे तो वहाँ पे इंडियन आर्मी के टैंक्स रखे हुए थे, इंडियन आर्मी के मिसाइल्स रखे हुए थे, और दोनों तरफ से जो है बहुत ही ब्यूटीफुल एक लैंडस्केप देखने को मिला। सी जैसी फीलिंग आ रही है जो होराइजन की है। और, अ, यहाँ पे 250 मीटर्स आगे, ये मतलब ये हमारा जीरो पॉइंट है, आगे यहाँ पे जो है पाकिस्तान वाला एरिया आता है, ये हमारा डेड मैन्स लैंड है। और हम सुबह 5 बजे में उठ के आ गए आज, क्योंकि, अ, Republic Day है आज हमारा, प्रजासत्ताक दिन जिसको हम गुजराती में कहते हैं, या गणतंत्र दिवस जिसको कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन डे है आज हमारा। 26 जनवरी नाइनटीन फोर्टी, अ, 1950 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इफेक्ट में आया था।
तो सुना आपने, सैलानियों ने यहाँ पहुंचकर लगे झंडे के पास सेल्फियां भी खिंचाई। Nada Bet जो कि एक विशाल झील में जमी हुई भूमि का छोटा सा टुकड़ा है, जिसे पर्यटकों के लिए खोला गया है। Nada Bet Seemadarshan हमारे वीरों की कहानियों को एक बार फिर हमारे सामने रखेगा। Nada Bet border Gujarat के बनासकांठा जिले के अंतर्गत आता है। ये सीमा अटारी वाघा की तर्ज पर बनाई गई है, जहां सैलानी बीटिंग द रिट्रीट देखने आते हैं।